सबके YouTube channel MAMAN SINGH DAIRY FARM में आपका स्वागत है। आज ये लोड हमने आंध्रा के लिए किया हुआ। आंध्र प्रदेश में बैठे एक किसान ने हमसे ये चार मुर्रा का पशुधन खरीदा है। ये देखिए, अच्छी तरह मिट्टी डाल करके पशुधन को इसके अंदर लोड किया गया है ताकि रास्ते में कोई दिक्कत ना आए। ये देखिए, मिट्टी डाल के चार मुर्रा का पशुधन उसने हमसे खरीदा है। ये देखिए, आज ये गाड़ी आंध्रा के लिए रवाना हो रही है। गाड़ी का नंबर दिखा दिया गया है ताकि रास्ते में कोई दिक्कत ना आए। पशुपालक जिसने हमसे ये पशुधन खरीदा है उसको भी पता लग जाए। ये गाड़ी के ड्राइवर हैं, ये देखिए दूसरे भाई हैं जो गाड़ी को लेकर जाएँगे। एच आर तिरसठ डी चौरासी छियानवे गाड़ी की। ये देखिए, बिल्कुल अच्छी तरह से सत्रह फीट की इस कैंटर के अंदर चार मुर्रा का पशुधन, नहीं तो पशु क्रूरता का मामला नहीं और कुछ, बिल्कुल अच्छी तरह साफ सुथरे तरीके से ये देखिए भैंसों को बांध करके इनका फीड की सारी व्यवस्था करके गाड़ी को आंध्रा के लिए रवाना कर दिया गया है।
ना ना मरना थोड़ी है।
ये देखिए गाड़ी आंध्रा के लिए रवाना होती हुई। तो आगे आपको लाइव मिल्किंग दिखाई जाएगी। नमस्कार दोस्तों, आप सबके YouTube channel MAMAN SINGH DAIRY FARM में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए फिर से एक लाइव चवाई की वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप इस मुर्रा झोटी को देख सकते हैं। पहले ब्यात की मुर्रा झोटी है ये। इसके अडर में थोड़ा मिसबैलेंस ज़रूर है, लेकिन थनों में दूध में कोई मिसबैलेंस नहीं है। पिछले दोनों थनों में दूध बराबर है और अगले दोनों थनों में दूध बराबर है। पीठ पुट्ठे की चौड़ाई आप देख सकते हैं, झोटे की कलर वगैरह सब बिल्कुल बहुत ही बढ़िया। <clears throat> पूंछ दो या तीन इंच ज़रूर मैं सफ़ेद कहूँगा, आप देख सकते हैं। बहुत ही बढ़िया हाइट लेंथ की, पीठ पुट्ठे की लंबाई, पूरी लंबाई की झोटी है। ये देखिए, आपको पहले ही पूरी अच्छी तरह से अडर दिखा दी गई है। ये देखिए, गोल सींग, रिंग सींग है, बिल्कुल रिंग सींग है, नेचुरल सींग है, बिल्कुल बनवाए नहीं गए हैं। ये देख सकते, ये इसके नीचे फीमेल काफ है। पंद्रह से बीस दिन के बीच ये ब्याई हो चुकी है। बहुत ही हाइट लेंथ की फीमेल काफ है, बहुत बढ़िया हाइट लेंथ की फीमेल काफ है, ये आप देख सकते हैं। <clears throat> पहले ब्यात की है, झोटी है। थनों को पाउसने के बाद, थनों में दूध उतारने के बाद आपको अच्छी तरह से दिखाया जाएगा थनों की बनावट कैसी होती है। ये देखिए, ये देखिए, पाउसने के बाद पहले ब्यात की झोटी है, इसलिए थोड़ा हा पैर उठा रही है झोटी। बहुत ही बढ़िया हाइट लेंथ के साथ। ये देखिए, खाली बाल्टी आपको दिखा दी गई है बिल्कुल। अब देखिए, इसमें आप अच्छी तरह से गोलदार हैं, बिल्कुल देख सकते हैं। रिंग सींग के साथ पीठ पुट्ठा, हाइट लेंथ हर एक चीज़ में नंबर वन झोटी है। लेकिन कमी यही है कि भाई अडर थोड़ी मिसबैलेंस है।
थोड़ा अडर में फ़र्क है, ये देख सकते हैं। काफ़ी नरम चवाई है, बिल्कुल चाहे बच्चा दूध निकाल दे, बिल्कुल नरम चवाई की जोटी है। <clears throat> देख सकते हैं काफ़ी अच्छी जोटी है। अगर किसी भाई को ख़रीदनी हो तो ऊपर स्क्रीन के ऊपर हमारा नंबर चल रहा है, उस नंबर पर कांटेक्ट करके आप जोटी खरीद सकते हैं। देखिए जूम करके आपको इसकी मिल्क वेन दिखाई जा रही है, कैसी मिल्क वेन है, अच्छी तरह से आपको मिल्क वेन दिखाई जा रही है। इसमें आपको धार भी दिख रही होंगी, बिल्कुल गोल धार है, कोई फ़र्क नहीं है, छर्रा पपैया कुछ नहीं है, बिल्कुल साफ जोटी है। ये देखिए अडर के ऊपर आपको मिल्क वेन दिखाई दे रही है। <clears throat> और इस वीडियो में आपको दूध को तोल करके और नाप करके दोनों तरह से दिखाया जाएगा कि झाग मारने के बाद दूध डिब्बे से भी और कांटे पे लगभग बराबर बैठता है, सौ, दो सौ, तीन सौ ग्राम का दूध का फ़र्क आता है, वो आप देख सकते हैं इस वीडियो के अंदर। लास्ट में लास्ट तक वीडियो को देखें, पूरी जानकारी दी जाएगी आपको झोटी कैसी है। जिस भाई को ख़रीदनी हो वो हमसे कांटेक्ट करके झोटी के बारे में देख सकता, पूछ सकता है। <clears throat> ये देखिए काफ़ी अच्छी नरम चवाई बिल्कुल झोटी की। और मैं हर वीडियो में आपको बताता हूँ कि ये वीडियो सिर्फ रेफरेंस के तौर पर है, आप वीडियो के ज़रिए देख सकते हैं पशु कैसा है। जिस भाई को पसंद आए वो कॉल करके पशु के बारे में और डिटेल ले सकता है, लाइव चवाई देख सकता है या घर आके दो तीन टाइम दूध देख के झोटी खरीद सकता है। <clears throat> बहुत ही बढ़िया झोटी है, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया। ये देखिए चवाई आप, बिल्कुल बढ़िया नरम चवाई के साथ। अडर के ऊपर बहुत सारी नसें हैं, मिल्क वेन्स हैं। जो डांगर, जो पशु ज़्यादा दूध देगा उसके अडर के ऊपर बहुत सी नसें मिलेंगी, मिल्क वेन मिलेंगी। ज़्यादा दूध देने वाले पशु में एक खास पहचान होती है, उसका अडर वेन्स से भरा हुआ होगा बिल्कुल। कम अडर बेशक हो, कम अडर चल जाएगा, लेकिन वेन्स जो होनी बहुत ज़रूरी है। भारी भरकम अडर के अंदर वेन्स, जिस अडर में वेन्स नहीं होती, नब्बे परसेंट या अस्सी परसेंट वो पशु कम दूध निकालता है। अडर मायने नहीं रखता, मिल्क वेन्स मायने रखती हैं। वेन्स के अंदर से आप दूध आता है और उसके हिसाब से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं भाई कितना दूध है। बहुत से पशुओं का अडर बहुत ज़्यादा बड़ा मिल जाता है लेकिन दूध नहीं मिलता, वो जड़ाव नहीं होता। अडर वैसे वैसे दूध निकालने के बाद और दूध निकालने से पहले वैसा ही रहता है, वो पशु दूध नहीं निकालता।
जिस पशु का आर्डर दूध निकालने के बाद बिल्कुल कम हो जाएगा, झड़ जाएगा, ऐसे लगेगा जैसे पशु दूध से मना कर दिया, पशु ने दूध देना या फिर बिल्कुल ही दूध नहीं दे रहा है पशु। ऐसा आर्डर जिस पशु का हो जाएगा, वो पशु अच्छा दूध निकालेगा। ये आप अगले थनों की धार देख सकते हैं कैसी है, बिल्कुल। <clears throat> ये देखिए, मैं बार बार आपको यही बात कह रहा हूँ, ये वीडियो सिर्फ रेफरेंस के तौर पर है। पशु को लाइव आके देखें, लाइव चवाई देखें, या फिर जिसको आसपास के या गांव का ख़रीदने वाला है, बेचने वाला। हाँ, जो भाई के पास अच्छे पशु हैं, जो बेचना चाहता है, वो भी हमसे कांटेक्ट कर सकता है। आसपास के एरिए में जिस भाई को अच्छे पशु बेचने हो, हमसे कांटेक्ट कर सकता है। जिसको वीडियो बनवानी हो, वो भी हमसे कांटेक्ट कर सकता है। आप व्हाट्सएप के ऊपर इस नंबर पर वीडियो भेज के अपनी वीडियो यूट्यूब पर अपलोड करवा सकते हैं, बिना किसी चार्ज के, निःशुल्क। ये देखिए, पूरी हाइट लेंथ के साथ कट, ये नीचे कटड़ी है इसके, पहले ब्यात की जोटी है, बहुत ही बढ़िया जोटी है। <clears throat> MAMAN SINGH DAIRY FARM Karodha Jhajjar, ये हमारा पूरा एड्रेस है। दिल्ली से 60 किलोमीटर पैंसठ किलोमीटर की दूरी पर हमारा गांव पड़ता है। ये देखिए, बिल्कुल गोलदार, मोटी धार, नरम चवाई की जोटी है। जो भाई ब्रीडिंग के लिए नीचे कटड़ी है, फीमेल काफ है, बहुत ही बढ़िया। घर पे रखने के लिए अच्छा पशु, सुंदर पशु खरीदना चाहता है, वो इस जोटी को देख सकता है। अगर पसंद आए तो ख़रीद सकता है। बहुत ही बढ़िया जोटी है, प्योर मुर्रा, प्योर मुर्रा नस्ल की कटड़ी है। जो इसकी बेटी है, फीमेल काफ है जो, वो बिल्कुल जोटी की तरह है, same as it is copy है जोटी के ऊपर। बहुत ही बढ़िया जोटी है। <clears throat> ये देखिए, हाँ, दूध निकालने के बाद आपको कांटे पर तोलकर और वैसे भी आपको डल्लू से नाप कर दूध दिखाया जाएगा। <clears throat> देखिए, बहुत ही बढ़िया जोटी है। पहले ब्यात की जोटी होने के कारण थोड़ी थोड़ी थनों में गुदगुदी हो रही है, जिससे थोड़ा पैर उठा रही है ये ज़रूर। जो भी शिकायत पशु के अंदर होती है वो हम आपको पहले ज़रूर बताते हैं, ताकि बाद में कोई हमें शिकायत ना आए। पशु को देख कर खरीदे, बिना देखे पशु को ना खरीदे। बार बार जगह से, हर एक जगह से शिकायतें आ रही हैं, वो ऐसा कर रहा है, वो ऐसा कर रहा है। इससे अच्छा आप पशु को देख कर ही खरीदे, अपनी संतुष्टि करके पशु को खरीदे, क्योंकि बाद में कोई सॉल्यूशन नहीं निकलता उस चीज़ का। आपके पैसे आपको नुकसान हो चुका होता है या कुछ भी लगा लीजिए।
तो इससे अच्छा है आप पहले ही पशु को खरीदें। इससे आप वाद विवाद से बच सकते हैं, ठगने से बच सकते हैं। <clears throat> ये देखिए, मिल्किंग पूरी हो चुकी है लगभग। बच्चे के लिए दूध छोड़ दिया गया है, लेकिन बाल्टी पर से कैमरा नहीं हटाया जाएगा। <clears throat> दूसरी बाल्टी भी यहाँ पर डल्लू के साथ रखी हुई है, लेकिन पहले इसको माप करके दिखाया जाएगा, फिर तोल करके। ये देखिए, खाली बाल्टी डिब्बा आप देख सकते हैं। <clears throat> झाग मारने के बाद अब आप खुद बताएँ वीडियो देखकर कि कितना अंतर आता है दूध को तोलने में और नापने में। अंतर उस दूध में आता है जो फूला हुआ, जिसकी जो मतलब जगूड़ तोलता है, झाग तोलता है दूध के अंदर। ये देखिए, आधे लीटर के डल्लू से ऊपर से निकाला जाता, एक दो, तीन, चार, पाँच, छ और ये सातवां डब्बा है। देखिए, थोड़ा हा खाली है, लगभग 800 ग्राम के आसपास दूध होगा। अब इस दूध को आपको तोल करके दिखाया जाएगा कि ये कितना दूध बैठता है कांटे के ऊपर तोल करके। जब कैमरे के आगे से बाल्टी हट जाती है या बाल्टी के ऊपर से कैमरा हट जाता है तो गड़बड़ हो जाती है। लेकिन लाइव मिल्किंग देखते हैं आप यू उसके ऊपर, फेसबुक के ऊपर या फिर व्हाट्सएप पे वीडियो कॉलिंग पे, उसमें धोखाधड़ी नहीं होती। <clears throat> लेकिन यूट्यूब पर जैसे हम ये वीडियो अपलोड कर रहे हैं, इस दूध को ना माने, बिल्कुल भी ना माने, आगे दो चवाई करके ही पशु को खरीदे। ये देखिए, कांटे को पहले जीरो कर दिया जाएगा, फिर आपको ये देखिए, पहले जीरो देख लीजिए, जीरो है बिल्कुल, आपको अच्छी तरह दिखाई दे रही होगी। ये देखिए, अब दूध को इसके अंदर डाला जाएगा तो तब पता लगेगा कितना दूध है। ये देखिए, छः किलो पाँच सौ चालीस पचास ग्राम। तो धन्यवाद।